मैं डॉक्टर शिखा अग्रवाल, associate professor, government college Sujangarh. BA part third की क्लास में हम चीन की विदेश नीति का पांचवा और अंतिम भाग पढ़ेंगे। चीन की विदेश नीति में हम लोगों ने पढ़ा कि उन्नीस सौ उनचास में साम्यवादी क्रांति जब माओ त्से तुंग के नेतृत्व में हुई तो उसके बाद एशिया में उसने अपना प्रभुत्व स्थापित करना एकमात्र लक्ष्य रखा और उसके साथ साथ पूरे विश्व में साम्यवाद के प्रसार के लिए उसने अपनी नीति को अपनाया। वो विश्व में एक बड़ी शक्ति बनना चाहता था और अमेरिका के प्रभुत्व को कम करना चाहता था और इसी के आधार पर प्रारंभ में जहां उसने सोवियत संघ के साथ अच्छे संबंध रखे तो वहीं उसने पूरे विश्व में साम्यवाद को एक साथ प्रसारित करने की नीति को अपनाया। लेकिन धीरे-धीरे हम देखते हैं कि चीन की जो नीति है, जिसको हमने पढ़ा चार भागों में बांट करके, उसने अपने प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए जहां उग्र नीति को अपनाया तो वहीं पर उसने चारा और छड़ी जैसी नीति को भी अपनाया और साथ ही उसने आर्थिक सहायता देने की नीति को भी अपनाया। एशिया में उसने अपना दबदबा स्थापित करने के लिए जहां पाकिस्तान, नेपाल, बर्मा, भूटान इन देशों को सहायताएं दे करके अपने पक्ष में करने की कोशिश की, वहीं पर हम देखते हैं कि दक्षिण सागर, दक्षिण हिंद सागर और अरब सागर, इनमें उसने हस्तक्षेप करना शुरू किया। हम लोगों ने देखा कि उसने धीरे-धीरे अपनी सॉफ्ट पावर की छवि बनाना शुरू किया। कश्मीर के मुद्दे पर चीन ने पाकिस्तान का समर्थन किया। अमेरिका के साथ 1970 में उसने अपने संबंध सुधारने शुरू किए क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ में उसे सदस्यता नहीं मिली थी। 1971 में उसे संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता के साथ-साथ जो सुरक्षा परिषद है उसमें स्थायी सदस्य का दर्जा भी मिल गया। इस तरह से उसके जो संबंध हैं वो एक तरफ साम्यवादी देशों से अच्छे थे तो दूसरी तरफ अमेरिका से खराब थे, लेकिन फिर उसने धीरे-धीरे सोवियत संघ के साथ संबंधों को तोड़ना शुरू किया और अमेरिका के साथ मित्रता बढ़ाना शुरू किया। इस आधार पर चीन की नीति बहुत अस्पष्ट और विश्वसनीय नीति मानी जाती है। अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें तो उन्नीस सौ चौवन में पंचशील सिद्धांत पर समझौता हुआ तिब्बत को लेकर के, हिंद चीन भाई भाई के नारे लगाए गए और फिर अचानक से उन्नीस सौ बासठ में एक तरफा भारत पर आक्रमण और एक तरफा युद्ध विराम।
1950 में अमेरिका उसका सबसे बड़ा शत्रु था और उसके बाद 1971 में चीन के राष्ट्रपति अमेरिका के राष्ट्रपति ने चीन की यात्रा की। वियतनामी आज़ादी के लिए चीन ने सहायता दी और उन्नीस में वियतनाम पर आक्रमण भी कर दिया। पूरे विश्व में जब व्यापक परमाणु परीक्षण निषेध संधि पर हस्ताक्षर हो रहे थे तो उसी दिन चीन ने अपना परमाणु परीक्षण किया। तो इस तरह से अनएक्सपेक्टेड नीतियाँ, अनएक्सपेक्टेड निर्णय वो लेता है। जैसा कि वियतनाम के विदेश मंत्री नगुफुन शेच ने कहा, चीन कभी शत्रु नहीं, शत्रु बन जाता है, कभी दोस्त, कभी आधा दुश्मन, कभी आधा दोस्त। चीन की जो चालें हैं वो गुमराह करने वाली है। कभी एशिया में शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात करता है तो कभी कहता है कि बंदूक में ही दम है। पहले वह कहता था अमेरिकी साम्राज्यवाद ही विश्व का सबसे बड़ा शत्रु है, लेकिन आज अमेरिका चीन का सबसे अभिन्न मित्र है। तो इसलिए कोई एक नीति उसकी नहीं होती। जापान, भारत और अमेरिका से उसने संबंध सुधारने की कोशिश की 2015-16 में। उन्नीस सौ सत्तासी में सोवियत संघ के साथ संबंध सुधारने के लिए सीमा संबंधी आंशिक समझौता हुआ। दोनों देशों ने आपसी शांतिपूर्ण सहअस्तित्व के पाँच सिद्धांतों को स्वीकार किया जब रूसी राष्ट्रपति बोरिस येल्तसिन ने चीन की यात्रा की। चीन ने रूस से बेहतर सुखोई एस यू सत्ताईस विमान खरीदे। रूस के साथ ढाई अरब डॉलर का एक सौदा हुआ, जिसके तहत चीन में और 200 एस यू सत्ताईस विमानों का निर्माण किया जाएगा। 16 जुलाई 2001 को रूस और चीन के बीच एक नई 20 वर्षीय मैत्री संधि हुई। दोनों देशों के बीच कोई सीमा विवाद नहीं है और दोनों एक दूसरे का सम्मान करेंगे, ये इस संधि में कहा गया। राष्ट्रपति शी जिनपिंग अपनी पहली यात्रा रूस की करने गए और चीन ने समर्थन किया रूस का उस समय जब सितंबर 2015 में सीरिया पर हमला किया था। 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी से हांगकांग पर चीन की प्रभुसत्ता स्थापित हुई और ताइवान से निकट संबंध उसने स्थापित करने का प्रयास किया। चीन एक बड़ी शक्ति बन गया। 33 परमाणु परीक्षण कर चुका है। उसका रक्षा बजट बहुत बड़ा है।
आसियान देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौता और शांति समझौता उसने किया है। चीन ने अपना बाजार दक्षिण पूर्वी और मध्य एशियाई देशों के लिए खोला है, क्योंकि वो आर्थिक विकास बहुत तेजी से करना चाहता है। उसके एशियाई देशों में मित्र जो राष्ट्र हैं, उसमें पाकिस्तान एक मित्र राष्ट्र है। चीन ने अपना प्रभुत्व पूरे एशिया में फैलाना शुरू किया। म्यांमार के कोको द्वीप पर निर्मित चीनी नौसैनिक अड्डा, बांग्लादेश के चटगांव बंदरगाह के आधुनिकीकरण का प्रस्ताव, पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह के आधुनिकीकरण का प्रस्ताव, श्रीलंका के होटम तोड़ा बंदरगाह पर चीनी नियंत्रण आदि से उसने जहाँ एक और अमेरिका के समुद्रिक प्रभाव जो प्रभुत्व है उस पर एक तरह से आघात किया है, तो दूसरा इस क्षेत्र में अपनी शक्ति को उसने बढ़ाया है। वेनेजुएला और ब्राजील जैसे जो गैर गैर एशियाई देश हैं, उनमें भी चीन का प्रभाव बढ़ा है। चीन ने अपनी सेना का बहुत व्यापक आधुनिकीकरण किया है। चीन ने भारत के पूर्वी उत्तरी राज्यों में हस्तक्षेप शुरू किया। कश्मीर में घुसपैठ, गलवान घाटी में वर्तमान में भी घुसपैठ चल रही है, सैनिक जमावड़ा है। नेपाल और भूटान को भारत के विरुद्ध घेरा है और इसी के चलते नेपाल ने अपना नया नक्शा अभी कुछ समय पूर्व जारी किया तो उसमें भारत के कुछ क्षेत्र को अतिक्रमण करते हुए दिखाया है। तिब्बत पर अपना अधिकार करने के बाद में नेपाल और भूटान में उसने रेल और सड़क जाल बिछाना शुरू किया है। तीसरा विश्व का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश चीन बन गया है। उसने अपना जो सैनिक बजट है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा किया और इसके आधार पर उसने अपना सेना को बहुत सशक्त बनाया है। भारत की उत्तरी सीमा पर वो सैन्य ढांचागत निर्माण करता रहा है और शस्त्रों का व्यापारी भी है। चीन एशियाई निर्यात के लिए सस्ती दर का श्रम उपलब्ध करा रहा है। एशिया का व्यापार चीन के साथ बढ़ा।
दक्षिण पूर्व एशिया के देश और यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ भी आर्थिक संबंध उसके बढ़ते जा रहे हैं। चीन ने आसियान देश के देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया। ऑस्ट्रेलिया और चीन ने एक गैस समझौता किया, जिसका मूल्य 21 अरब अमेरिकी डॉलर तक पहुँच सकता है। वो अपने विशाल बाजार को पूर्व और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के लिए खोल रहा है। जापान की अर्थव्यवस्था में चीन से मिले ऑर्डर बहुत महत्वपूर्ण है। इस तरह से चीन ने काफ़ी तेज़ी से जहाँ हथियारों के स्तर पर देखें, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सैन्य दृष्टि से देखें तो अपने आप को बहुत तेज़ी से अग्रिम पंक्ति में खड़ा किया है तो वहीं पर उसने अपनी अर्थव्यवस्था को भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाया है। चीन प्राकृतिक गैस और तेल भंडारों से समृद्ध रूस में वैश्विक स्तर पर अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करना चाहता है। अफ्रीका का दौरा चीनी राष्ट्रपति ने 2015 में किया और ये उसकी सुनियोजित रणनीति का हिस्सा था ताकि खनिज संसाधन और पेट्रोलियम उत्पादों की जो आपूर्ति है उसको सुनिश्चित किया जा सके और इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान को बड़ी आर्थिक मदद राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने दी। चीन ने अपनी रणनीति के तहत तिब्बत के साथ साथ अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम पर अपनी नीति को बढ़ाना शुरू किया है और नक्शे में इन क्षेत्रों के कुछ हिस्से को अपने नक्शे में वो दिखाता है। इस तरह से जो चीन है, वो वर्तमान में बहुत तेज़ी से अपनी अंतर्राष्ट्रीय शक्ति को बढ़ा रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी अभी हाल ही में जो एक नया खतरा विश्व के सामने आया है महामारी के रूप में कोरोना, और जिसके बारे में ये माना जाता है कि ये वुहान प्रांत से शुरू हुआ है, इसको लेकर के अमेरिका ने चीन पर बहुत सारे प्रतिबंध लगाए हैं और चीन के साथ उसके संबंध बहुत ज़्यादा खटासपूर्ण हो गए हैं। वहीं पर विश्व के अन्य देशों से भी चीन के संबंध इस समय तनावपूर्ण हैं। आज के लिए इतना ही।